अच्छा, आप सभी लोगों ने वो बातें तो सुनी होगी ना, वही वही लाइन जिसमें हम कहते हैं आया ऊँट पहाड़ के नीचे। अपने आप को बहुत बड़ा समझने वाला वो जंतु, वो जानवर जब पहाड़ के सामने आता है तब उनको पता चलता है उनका असली हैसियत क्या है। वैसे ही कुछ सिचुएशन, वैसे ही कुछ घटना घटी है मालदीव में। मालदीव के जो प्रेसिडेंट हैं mohamed Muizzu, वैसे आप लोगों को सभी को पता है कि मालदिया, मालदीव्स और इंडिया के बीच में बहुत ज़्यादा तनाव चल रहा था, लेकिन यहाँ पे हुआ एक ट्विस्ट। वो ट्विस्ट क्या है? मालदीव के जो प्रेसिडेंट है mohamed Muizzu, उन्होंने इंडिया से डेट रिलीफ की मांग की है, जो कि दोनों देशों के बीच एक मजबूत रिश्तों के बावजूद हुई है। मतलब बेसिकली पहले इंडिया और मालदीव के अंदर जो रिश्ता था उससे थोड़ा सा खुश होके, या जैसे इंडिया की फॉरेन पॉलिसी है, India helps its neighbourhood countries, वैसे ही इंडिया ने भी मालदीव को हेल्प किया था, बहुत सारे पैसे, बहुत सारे लोन देके। प्रेसिडेंट मुइज़ू ने इंडिया को बताया कि मालदीव का सबसे करीबी एली है इंडिया। हाँ हाँ, हम वही बात कर रहे हैं कि जो मालदीव और इंडिया के इक्वेशन था, लास्ट दो तीन महीने में हमें देखने को मिला कि कितना ज़्यादा इसमें चेंजेस आया है। लेकिन सडनली उसमें क्यों ये नरमीपन या इतना सॉफ्टनेस कहाँ से आ गया, वो चीज़ को आज हम जानेंगे और क्यों आया उसको भी हम जानेंगे। पहले इस सेशन को आगे बढ़ाने के लिए कुछ क्वेश्चन को हम दिमाग में लेते हुए चलेंगे। वीडियो को आखिर तक आपको देखना है, वीडियो को लाइक कर देना है, सब्सक्राइब कर देना है और उसके साथ अपना कमेंट जरूर बताना है, क्योंकि आपका सोच क्या है, आप क्या सोचते हो ये भी तो हमें बताना है, फिर हमें पता चलेगा आप क्या सोच रहे हो, आपका भी प्रिपरेशन कैसा हो रहा है। तो पहली क्वेश्चन तो ये आता है कि प्रेजेंट, अभी फिलहाल प्रेजेंट में इंडिया और मालदीव के अंदर का क्या रिश्ता है, आप प्रेजेंट सिचुएशन क्या है, इसके बारे में हम बात करेंगे। फिर हम बात करेंगे कि मालदीव्स इंडिया से डेट लिया ही क्यों, ठीक है, ये सेकंड क्वेश्चन आता है। फिर हमारे पास थर्ड क्वेश्चन आता है कि मालदीव अब क्या बोल रहा है, सडनली क्या हो गया उनको, ये क्यों, क्या बोल रहा है, क्यों बोल रहा है। और फिर जाके हम पूरे सेशन से ये कंक्लूजन निकलें, निकालेंगे कि ये जो रिश्ता है, ये रिश्ता क्या कहलाता है भैया। <laughs> ठीक है, तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि इंडिया और मालदीव्स के अंदर की जो तनाव है, क्या प्रॉब्लम है उसके बारे में। अब इंडिया और मालदीव्स के बीच के जो टसल हुई थी, उनकी शुरुआत हुआ था कहाँ से? सोशल मीडिया से। और यहाँ पे ये सोशल मीडिया वाला एक छोटा सा मुद्दा एक डिप्लोमेटिक इशू बन गया। ये तब शुरू हुआ था जब इंडिया के प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी ने लक्षद्वीप का दौरा किया था और उन्होंने वहां के सुंदरता की तस्वीरें सोशल मीडिया पे पोस्ट की।
मतलब सारे इंडियंस स्पेशली जो सेलिब्रिटीज है, फिल्म स्टार है, सब लोगों ने मोदी की इस अप्रोच को इतना आगे बढ़ाया कि इन्होंने बताया कि सोशल मीडिया यूजर्स के साथ इन्होंने बताया कि जब इंडिया में इतनी खूबसूरत जगह है तो मालदीव जाने की क्या जरूरत है। तो इसी कॉन्टेक्स्ट में मालदीव में सरकार बदलने के बाद एक एंटी इंडिया कैंप सत्ता में आया। वहां के वही प्रेसिडेंट मुइज़ु जो अभी इंडिया से डेट रिलीफ के मांग कर रहे हैं, उनका जो, आ, उनका जो समझौता है, उनका जो डिप्लोमेटिक पॉलिसी है वो थोड़ा सा प्रो चाइना माना जाता है। और उन्होंने जो पहले प्रेसिडेंट थे अब्दुल्ला यमीन, उनके साथ ये जो मुद्दा है इंडिया आउट कैंपेन, इसको उन्होंने आगे बढ़ाया। अब सोशल मीडिया वर ने कुछ मालदीवियंस डिप्टी मिनिस्टर और एमपी को पीएम मोदी के खिलाफ डेरोगेटरी लैंग्वेज यूज करने पर मजबूर किया, जिस पर इंडिया को रिस्पॉन्ड करना पड़ा और मालदीव के हाई कमिश्नर को मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स में बुलाया गया और उन्हें इंडिया के स्ट्रॉन्ग कंसर्न के बारे में बताया गया। अब मुइज़ु एडमिनिस्ट्रेशन ने दोनों तरफ मतलब चाइना और इंडिया के संबंध बनाए रखने की कोशिश शुरू की। उन्होंने कॉशंस एक लाइन ट्रेडिंग करते हुए उन ऑफिशियल्स को अनडेफिनेटली सस्पेंड कर दिया। उनको तो मैनेज करना ही था, है ना। अब इंडिया टुडे तब एक न्यूज़पेपर है, तो तब मेल में की गई उनके जो रिपोर्टिंग आया था उसके अनुसार बताया गया था कि मालदीव के टर्न्स ऑफ इवेंट्स के आ, मतलब मालदीव के जो इवेंट्स के टर्म्स है उससे हम खुश नहीं हो रहे। और एडीके ग्रुप के चेयरमैन अहमद नसीद ने कहा all the association have condemned the remark. मतलब सिंपल वे में इन्होंने करंट जियोपॉलिटिकल को मद्देनजर रखते हुए एक डिप्लोमेटिकली ये प्रॉब्लम को सुलझाने की कोशिश किया। तो ये टसल मालदीव और इंडिया के बीच के जो स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप है और रीजनल स्टेबिलिटी है उनके लिए एक बहुत, बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट, गुरुत्वपूर्ण, महत्वपूर्ण एक इंपॉर्टेंट पॉइंट बन गया और इसका हल डिप्लोमेटिक और डिसाइसिव तरीके से निकालना जरूरी था। तो ये मांग एक डिप्लोमेटिक तनाव के बाद आया, जो कि मालदीव के प्रेसिडेंट, ये जो डिप्लोमेटिक तनाव के बारे में आपसे मैंने बात किया, इसके बाद ये आया। और मालदीव के प्रेसिडेंट ने क्या बताया यहाँ पे, मालदीव ने की प्रेसिडेंट ने कहा कि देखो हमें इंडिया के साथ जो संबंध है उसको लेकर हमें और ज्यादा सॉफ्ट अप्रोच रखना पड़ेगा। मालदीव ने पिछले साल एंड तक इंडिया को लगभग 400.9 मिलियन डॉलर का कर्ज चुकाना है। समझ में आया? मालदीव का जो फाइनेंशियल असिस्टेंस है वो बहुत सारे कंट्रीज से मिलते हैं। इंडिया तो है ही, उसके साथ टर्की, चाइना, ये सारे यहाँ पे है।
और बहुत ज़्यादा मैंने पहले भी बताया कि Muizzu का जो एडमिनिस्ट्रेशन पॉलिसी है उसको प्रो चाइना माना जाता है, जो कि इंडिया के खिलाफ है। तो इंडिया से दोस्ती का हाथ अगर बढ़ा भी, बढ़ाया भी जाए, लेकिन एक, अ, होता है ना, the friend of an enemy becomes an enemy, वो वाले सीन यहाँ पे है, समझ में आया ना। अब देखो क्या बोल रहे हैं कि मैनेज की जो इकोनॉमिक चैलेंजेस है ये फोकस कर रहे हैं कि इंडिया के जो स्ट्रैटेजिक इंपॉर्टेंस है, जो रिलेशनशिप के तरफ जो झुकाव है, अब मालदीव उसी की तरफ, अ, झुक रहे हैं और इसी वजह से वो चाहते हैं कि मिडिल ईस्ट भी उसको सपोर्ट करे। President Muizzu इंडिया से अपील की है कि देखो मालदीव के जो डेट है उस पे प्लीज एक बार विचार कर लो, खास तौर पर जब मालदीव ने इंडिया से लिए गए हेफ्टी लोन्स की रीपेमेंट स्ट्रक्चर में लीनियंसी की मांग की है कि उनको पैसा भी चुकाना है ना। अब मालदीव का डेट क्यों बना, ये भी एक क्वेश्चन आता है कि मालदीव को सडनली इतने पैसे की क्या जरूरत पड़ी, ये हमें, हमारे लिए भी जानना जरूरी है। देखो सबसे पहली बात तो ये है कि इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट्स और डेवलपमेंट प्रोग्राम्स जो कि उन्होंने डिफरेंट कंट्रीज से लिए गए लोन से फाइनेंस किया था, उसको इकोनॉमिकली लार्जली डिपेंड कर, मतलब, अब, डिपेंडेबल होना ही होता था, क्योंकि मालदीव एक ऐसा सेक्टर है जहां पे वहां की इकोनॉमी सिर्फ और सिर्फ मैक्सिमम वे में डिपेंड करते हैं टूरिज्म पर, बिकॉज आपको पता है उनका जो अवस्थान है, उनका जो प्लेसमेंट है वो बहुत ही डिफरेंट वे में है, है ना। अगर हम यहाँ पे बात करें, ये वाले, अ, स्लाइड पे अगर हम बात करें तो you can see Maldives is, Maldives एक एक्चुअली ये एक एटॉल है। एटॉल का मतलब क्या है? एटॉल का मतलब होता है कि ये एक ऐसा, अ, जगह है जो, अ, कुछ, अ, कुछ कोरल रीफ से बना हुआ एरिया है, ठीक है। ये कुछ कोरल रीफ से बना हुआ एरिया है, यू कैन सी है, ठीक है। और ये रहा इंडिया, ये रहा मालदीव। तो यहाँ पे बताया जा रहा है कि मालदीव्स की इकोनॉमी को बूस्ट करने के लिए, उनके जो इकोनॉमिकल सेक्टर है, इस सेक्टर को बूस्ट करने के लिए मालदीव ने कई बड़े-बड़े प्रोजेक्ट स्टार्ट किए थे, जैसे कि एयरपोर्ट एक्सपेंशन करना, नए-नए रिसोर्ट बनाना, ब्रिज का कंस्ट्रक्शन, ये सब किया था। लेकिन जब ग्लोबल इवेंट्स जैसे कि कोविड नाइन्टीन जैसे पैंडमिक आया, तब मालदीव्स के टूरिज्म इंडस्ट्री को सीवियरली इफेक्ट किया था, जिससे उनकी इनकम में बड़ी गिरावट आई और इकोनॉमिकल चैलेंजेस क्रिएट हुए। तो इसके अलावा मालदीव ने चाइना से भी हेवी लोन्स लिए रखे हैं, जो कि infrastructure projects under the belt and road initiative जैसे, आ, इसमें ऐड किया जाता है। मालदीव के जो गवर्नमेंट है उनकी कोशिश ये है कि वो अपने फाइनेंशियल सिचुएशन को स्टेबलाइज करे और इकोनॉमिक रिफॉर्म्स को लागू करे, ठीक है। अब ग्लोबल कमोडिटी प्राइस की बढ़ जाना, या एस्केलेटेड गवर्नमेंट एक्सपेंडिचर होना जो कि कैपिटल प्रोजेक्ट्स के ऊपर होता है, और जो सब्सिडीज है उनके फिक्सल जो फिस्कल चैलेंज है उसको और ज्यादा बढ़ा देता है। तो सिंपल बात यह है, मालदीव को नरमी से पेश आना ही था, क्योंकि मालदीव ने इंडिया के और अदर कंट्रीज के साथ जो डेट रिलीफ की अपील की है ताकि वो अपनी इकोनॉमिक कंडीशंस को मैनेज कर सके और फ्यूचर में सेल्फ सफिशिएंट बन सके। अब प्रेसिडेंट मुइजू का ये कदम उनके पहले एक एंटी इंडिया रेथोरिक के बाद आया है, जिसमें समझ में आ ही रहा है कि पहले आप इंडिया हटाओ का मांग कर रहे हो, फिर जाके आप ये ही मांग कर रहे हो उसी कंट्री से, तो थोड़ा सा लीनियंट बन जाओ हमारे लिए। तो पहले आप हार्ड लाइन स्टैंड लेते हो, फिर जाके एकदम से सॉफ्ट होने की कोशिश करते हो। और ऊपर से उन्होंने ये भी कहा कि इंडिया ने मालदीव्स को एड प्रोवाइड किया और greatest number of project implement किए हैं। उन्होंने ये भी कहा कि ऑनगोइंग प्रोजेक्ट को रोकने के बजाय उन्हें स्पीड से आगे बढ़ाया जाए, जिससे मालदीव इंडिया के रिलेशन पर कोई एडवर्स इफेक्ट ना हो। तो ये सारे जो कमेंट है ये मालदीव में होने वाले पार्लियामेंट इलेक्शन से ठीक पहले ही आया आ रहा है। और आपको पता ही है हाल ही में मालदीव से इंडियन जो मिलिट्री जो आर्म फोर्स है उनको भी हटाए हटाने की कोशिश शुरू हो गई है। तो ये सारी चीज़ उनको बड़ा खटक रहा है। तो उन्होंने ये भी बताया कि देखो एक ऐसा आ, ऐसा सिचुएशन पे आता है क्योंकि we consider India as our bestest ally, बहुत पास के दोस्त मानते हैं, तो प्लीज़ ऐसा कुछ करिए जिससे ये सजेस्ट होता है कि प्रेसिडेंट मुइज्जू अपने देश की इकोनॉमिक कंडीशन को सुधारने की कोशिश कर रहे हैं और उसके साथ इंडिया के साथ रिलेशन को स्ट्रेंथन करने की भी कोशिश कर रहे हैं। तो ओवरऑल ये जो सिचुएशन है इसे हम कंक्लूजन पे ये आ ही सकते हैं कि इकोनॉमिक स्टेबिलिटी की बात जब आती है तब आप, मतलब पैसे की जब बात आती है ना, तब आप अपने बहुत बड़े शत्रु को भी दोस्त बनाने पे उतर आते हो। पहले आप ये कंट्रोल, ये चीज आगे बढ़ाते हो, आप कैंपेनिंग ये करते हो कि इंडिया आउट, फिर आप बोल रहे हो please India get back to us. This is the beauty of India as well. तो पंगा नहीं लेने का है ना। चलो आपसे मिलते हैं नेक्स्ट सेशन पे। हमारी ये पीडीएफ आपको मिल जाएगा Telegram चैनल के ऊपर। तब तक के लिए please take care of yourself. आप सभी बन जाए बहुत ही अच्छा रिस्पॉन्सिबल नागरिक, और आपसे हम मिलेंगे नेक्स्ट सेशन में। तब तक के लिए जय हिंद।